हाय गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। सो गाइस, आज है फर्स्ट ऑफ फरवरी और आज था बजट। गाइस, अगर हम बजट की बात करते हैं तो बजट पे हमने देखा कि बहुत सी डेवलपमेंट्स हमें देखने को मिली हैं, बहुत से चेंजेस देखने को मिली है। और जैसा कि आपने देख ही लिया होगा गाइस कि बाज़ार में बिल्कुल भी उन्हें पॉजिटिव तरीके से नहीं लिया गया और बाज़ार के लिए कुछ ज़्यादा पॉजिटिव आया भी नहीं। अगर हम बात करें कुछ सेक्टर्स पे जो उन्हें मनी एलोकेशन करनी थी वो गाइस हमें पहले से भी पता थी, तो हमने देखा था कि उस पर पहले से ही हम उन सेक्टर्स पे एक बाइंग देख रहे थे और आज के टाइम पे उसमें प्रॉफिट बुकिंग आ गई। गाइस, अगर हम मार्केट की बात करें कि हज़ार पॉइंट या तीन साढ़े तीन परसेंट गिरने की मार्केट का रीज़न क्या था, वो हम अगली वीडियोस में डिस्कस करेंगे उसके बारे में। पर अभी हम बात करते हैं कि गिरते बाजार में कौन सा ऐसा एक शेयर था जो संभला रहा और एक लार्ज कैप कंपनी का था। सो गाइस, हम बढ़ते हैं सीधा चार्ट की तरफ और देखते हैं कि ये जो तीन परसेंट की गिरावट आई थी उस पर ये स्टॉक कैसे संभल पाया। गाइस, ये स्टॉक का नाम पर्टिकुलरली T C S है और हम जो बात करने वाले हैं वो अब T C S की बात करने वाले हैं। गाइस, T C S की अगर हम बात करते हैं तो आज इसने साढ़े चार परसेंट तक की रैली दी है और अगर हम बात करके चले तो ये अस्सी पॉइंट तक की इसने एक मूवमेंट दी है आज के ट्रेडिंग सेशन के अंदर। अब हमें चार्ट को एनालाइज करना और देखना है कि इसमें आगे की मूवमेंट किस तरीके से बन सकती है। क्या ये अगर मार्केट और गिरती है तो एक ये बाय हमें एक पॉजिटिव साइड में लेकर जा सकता है या नहीं लेकर जा सकता, या अगर मार्केट गिरती है तो ये दोबारा गिरना शुरू कर जाएगा। किस तरीके से हमें T C S को लेना है, हम चार्ट्स की स्टडी करते हैं, एनालिसिस करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि किस तरीके से हमें ये सजेस्ट करना है। गाइस, सीधा हम ट्रेंड लाइन एनालिसिस करेंगे और ट्रेंड लाइन एनालिसिस में हम सबसे पहले रेजिस्टेंस और सपोर्ट्स बनाने की कोशिश करेंगे। सो, मैं सबसे पहले एक रेजिस्टेंस बना देता हूँ। आप देख सकते हैं कि ये मैंने एक रेजिस्टेंस बना लिया है, ये हमारा एक रेजिस्टेंस। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक फर्स्ट टॉप हमें देखने को मिल रहा है, यहाँ से एक मार्केट ने रेजिस्ट करा, यहाँ पर हम देखा कि नीचे आ गया, यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस करके दोबारा हमने देखा एक नीचे आ गया। सो मल्टीपल टाइम्स इसने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया है इस चैनल के अंदर और हम देखते थे कि ये दोबारा नीचे आ जाता था। अब इसी साइड में अगर हम एक सपोर्ट फाइंड करने की कोशिश करते हैं और ढूंढते हैं कि किस तरीके से सपोर्ट है, सो हम यहाँ पर हमें दो तरीके के गाइस सपोर्ट देखने को मिल रहा है। तो मैं सबसे पहले एक सपोर्ट की लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। ये मैंने गाइस एक सपोर्ट की लाइन ड्रॉ कर दी है। तो अगर मैं इसे जूम करता हूँ तो आप देखिएगा गाइस कि पर्टिकुलरली यहाँ से अगर रैली की स्टार्ट होती है T C S के अंदर तो हम हायर साइड में जो ये रेजिस्टेंस चैनल लाइन है यहाँ पर हम एक रेजिस्टेंस फेस करते थे और एक दोबारा डाउन साइड आती थी। और वो ही मतलब अगर हम कहें तो ये एक चैनल के अंदर ही तीन बार ट्रेड करते रहा। आप देख सकते हैं तीन बार इसने अपर रेजिस्टेंस टेस्ट करा और तीन बार इसने अपना सपोर्ट टेस्ट करा। पर जब फोर्थ थर्ड टाइम में अपर रेजिस्टेंस टेस्ट करके ये नीचे आता है, अपने इस चैनल को ब्रेक करता है, अपने सपोर्ट लाइन को ब्रेक करता है, तो जब ऊपर जाता है तो इसी को ये रेजिस्टेंस मान लेता है और दोबारा नीचे चले जाता है।
फिर बाय चांस अगर हम देखते हैं एक रैली आती है, अपने रेजिस्टेंस को जो इसने मान रखा था, जो पहले सपोर्ट का काम करता था, उसे ब्रेक करता है, दोबारा ऊपर जाता है और वहीं पर ही रेजिस्टेंस लेता है जहां पर पहले तीन बार लिया था, और दोबारा नीचे आ जाता है और फिर इसे तोड़ देता है, फिर ऊपर जाता है, फिर यहाँ रेजिस्टेंस लेता है, फिर नीचे आ जाता है, फिर ऊपर जाता है। तो अब आप देख सकते हैं कि ये जो लाइन मैंने आप लोगों के लिए ड्रॉ करी है गाइस, ये लाइन कितनी इंपॉर्टेंट है। तो अब मैं इसके अलावा एक और सपोर्ट लाइन ड्रॉ करना चाहूँगा और ये मैंने एक सपोर्ट लाइन और ड्रॉ करी है। सो गाइस अब आप देख सकते हैं कि जब भी ये इस वाली लाइन को ब्रेक करता है या इस सपोर्ट लाइन को ब्रेक करता है, तो जब ये नीचे जाता है तो ये वाली सपोर्ट लाइन पे ये सपोर्ट लेता है। अब आप देखिए, अब यहाँ से ये नीचे आया, यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया, एक बाउंस दिया, बाउंस देने के बाद हमने देखा कि ये दोबारा ऊपर आया इधर साइड अपने हायर रेजिस्टेंस पे, नीचे गया और दोबारा इसी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, यहाँ पर ही चैनल पे रेजिस्टेंस बनाया, दोबारा नीचे आया और एग्जैक्ट इसी लाइन पे आज इसने अपना सपोर्ट लिया और हमने एक और बाउंस देखा। गाइज ये हमने जब आज अपने बजट मार्केट क्लोज हुई और हमने जब स्टडी करी कि T C S इतना क्या बढ़ा हुआ है, जब हमने अपनी एनालिसिस करी तो हमें पता चला कि ये मल्टीपल सपोर्ट्स थे जहां पर ये एक सपोर्ट तोड़ता था तो नीचे सपोर्ट में एक बाइंग आ जाती थी और इसका जो एक रेजिस्टेंस था वो वहां पर जाता ही जाता था। अब आप देख सकते हैं कि अगर मैं आपको बताऊं, पहली बार रेजिस्टेंस आया, नीचे गया, दूसरी बार रेजिस्टेंस आया, यहाँ पर इसी लाइन पे आप फोकस करिए, बीच वाली लाइन पे। जब ये आप देख सकते हैं कि एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार और पांच बार, ये पांचवी बार अभी बना नहीं है, चार बार। तो आप देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार और पांच, जितनी बार वो सपोर्ट पे आया है उतनी बार वो अपने हायर रेजिस्टेंस पे भी आया है। यानी कि सपोर्ट तो दो है पर रेजिस्टेंस एक है। अपसाइड सिर्फ इतनी है, यहां तक जाने की अपसाइड है सिर्फ ट्वेंटी टू सिक्सटी तक, और डाउन साइड दो तरीके की है। डाउन साइड है twenty one seventy, twenty one seventy break होता है तो ये लोअर सपोर्ट लाइन है। ये बात आप आप लोगों को ध्यान में रखनी पड़ेगी। अब हो क्या रहा है, अगर हम एक और बात करते हैं तो मैं अगर इस लाइन को अभी के लिए हटा देता हूं तो आप देख सकते हैं कि मैं एक छोटी सी और लाइन ड्रॉ करूंगा आप लोगों के लिए। आप ये देखिएगा गाइस, ये वाली लाइन मैंने ड्रॉ करी है आप लोगों के लिए। अब आप देखिएगा गाइस, एक head and shoulder type pattern बन रहा है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए एक head and shoulder pattern draw करता हूँ तो आपको पता चल जाएगा कि ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी ड्रॉ कर रहा था और उसका इसने ब्रेकडाउन दिया था। जी गाइस, आप ये देख सकते हैं, ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है, अपनी हेड एंड शोल्डर पैटर्न का यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया इसने पर्टिकुलरली ट्वेंटी वन फिफ्टी सेवन पे, और वो अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस पे जाके, सपोर्ट पे जाके इसने अपना सपोर्ट लिया। और जब मैंने गाइस ये लाइन हटाई थी तो आप लोगों को पता होगा कि जहां से ब्रेकडाउन आया एग्जैक्ट उसी जगह में वो सपोर्ट की ट्रेंड लाइन बनी हुई थी।
यानी कि ये सारा जो मैंने सिर्फ दो सपोर्ट और एक रेजिस्टेंस जब बनाया तो आपको पूरा चार्ट समझ में आ गया कि गाइस एक सपोर्ट ये वाला टूटता है तो वो नीचे वाले सपोर्ट पे जाके बाउंस कर देता है और दोबारा रेजिस्टेंस की तरफ बढ़ जाता है। और अगर ये अपने पहले वाले सपोर्ट से, जो मैंने ये सपोर्ट की लाइन बनाई है, मैं दोबारा आप लोगों को बना के दिखा देता हूँ, जब वो यहाँ से सपोर्ट लेके उछलता है तो भी वो पहले वाले रेजिस्टेंस की तरफ ही जाता है और हम देखते हैं कि एक बाय सेलिंग दोबारा आ जाती है। तो चार्ट को थोड़ा हम क्योस नहीं करते, थोड़ा वो डिफिकल्टी वाला नहीं बनाते कि हम समझ ना पाए। अब हमें किस तरीके से काम करना है, मैं इस चार्ट को थोड़े अच्छे तरीके से अगर आप लोगों के साथ प्रेजेंट करता हूँ तो वो चार्ट गाइस कुछ इस तरीके का बना हुआ था। तो ये तरीके का चार्ट था जो आप लोगों को शो कर रहा था। अब आप देख सकते हैं कि जो येलो कलर ग्रीन कलर के बॉक्स ये हमने सर्कल्स बनाए हुए हैं, ये एक सपोर्ट का काम कर रहे हैं, और जो एक पर्पल कलर के जो सर्कल्स बने हुए हैं ये कि रेजिस्टेंस का काम कर रहे हैं। जैसे ही वो ये सपोर्ट तोड़ता है और हम देखते हैं नीचे एक सपोर्ट उसके लिए पहले से ही तैयार रहता है और वहां पर एक हम बाइंग देख लेते हैं। अब हुआ वही, अगर हम आज के ट्रेडिंग सेशन की बात करते हैं तो एग्जैक्ट वही हुआ और ऊपर गया है। अब गाइस ऊपर गया है, यहाँ से इसने ऊपर की तरफ बाउंस कर लिया है। अगर हम बात स्टडी करते हैं एक और चीज़ की, हम देखते हैं कि जब भी ये यहाँ से बाउंस करता है तो यहाँ एक दो बार अपना रेजिस्टेंस टेस्ट करता है, एक दो दिन, फिर हम देखते हैं कि ऊपर की तरफ रैली स्टार्ट हो जाती है। अगर हम दोबारा यहाँ स्टडी करते हैं तो अगर ये यहाँ से बाउंस करता है तो हम देखते हैं एक बार यहाँ रेजिस्टेंस लेता है, थोड़ा बहुत नीचे आ जाता है, फिर अब दोबारा ये अपने हायर रेजिस्टेंस की तरफ बढ़ जाता है। तो सिमिलरली तीसरी बार भी अगर ऐसा होगा तो हम यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से जो इसकी रैली आएगी वो रैली आएगी कम से कम ट्वेंटी टू फिफ्टी से लेके ट्वेंटी टू सेवेंटी तक की। तो यानी कि यहाँ से हम कम से कम अस्सी से लेके नब्बे से लेके सौ पॉइंट तक की रैली और एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस वाली सपोर्ट के ऊपर अगर क्लोज कर जाता है, अगर ये इस वाले सपोर्ट के ऊपर गाइस क्लोज कर जाता है और जो इसका हेड एंड शोल्डर का ब्रेकडाउन आया था उसके ऊपर भी बंद हो जाता है, आ, जो कि अगर हम इस लेवल की बात करते हैं वो लेवल है ट्वेंटी वन सेवेंटी का। अगर ट्वेंटी वन सेवेंटी के ऊपर सस्टेन करता है और होल्ड कर जाता है या एक दिन भी क्लोजिंग दे देता है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि गाइस यहाँ से जो रैली आ सकती है वो रैली लेकर जा सकती है इसको दोबारा इसी लेवल पे जो कि इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस था। अगर हम देखते हैं कि यहाँ पर ये सस्टेन नहीं कर पाता और दोबारा यहाँ से एक डाउनफॉल आती है तो डाउनफॉल उसे कहाँ तक लेकर जा सकती है, अपने प्रीवियस ट्रेंड लाइंस या प्रीवियस सपोर्ट तक। गाइस अब जैसे जैसे टाइम बढ़ते रहते हैं वो जो हम ट्रेंड लाइन को अगर एक्सटेंड करेंगे, अगर हम यहाँ पर एक्सटेंड कर देते हैं ट्रेंड लाइन को, तो अगर ये कल ही गिरना होगा तो वो लेवल होगा यहाँ पर इसके लिए ट्वेंटी एट्टी का लेवल, टू ज़ीरो एट ज़ीरो का लेवल होगा। पर जैसे टाइम फ्रेम बढ़ते रहेगा वो लेवल्स भी इंक्रीज होते रहेंगे। तो अब आप लोगों को करना क्या है, मैंने ये चार्ट को जूम आउट कर दिया है।
पॉज करिए वीडियो को और एक बार यहाँ पर अपने खुद के चार्ट्स पे जाके ये ड्रॉ कर लीजिए और ये जो ट्रेंड लाइन्स है इसको एक्सटेंड कर लीजिए। एक्सटेंड करने से ये होगा कि जब भी आप ये चार्ट को खोलेंगे आपको पता होगा कि हमें इसमें क्या ट्रेड लेना है और ये किस तरीके से मूवमेंट दिखा रहा है। तब आपको क्लियरली एनालिसिस करने की ज़रूरत पड़ जाएगी और जब भी इसमें कोई नया ट्रेड बनेगा तो मुझे आप लोगों के लिए वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि वो आपके वॉच लिस्ट में होगा। आपने पहले से ही इसमें ट्रेंड लाइन एनालिसिस कर रखी होगी जो मैंने आप लोगों की बना रखी है, और आप डेफिनेटली ट्रेड ले पाएंगे खुद ही। तो ये एक सेल्फ ट्रेड करने के लिए आप लोगों के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है और इसी से आप लोग सीख पाएंगे। हाँ, अगर ये इसके ऊपर निकलती है तो हम आप लोगों के लिए एक नई वीडियो बनाएंगे, या इसके नीचे निकलती है या कुछ और बनता है तो हम आप लोगों के लिए डेफिनेटली एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। गाइज मैं दोबारा अपनी इसी इसमें जाना चाहूँगा और इस पर ना मैं सारी ड्राइंग्स को हटा देता हूँ और उसके बाद मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से और क्या क्या बन रहा है इसके अंदर। इसके अंदर गाइज एक साइफर पैटर्न पर्टिकुलरली डेवलप हो रहा है। तो अगर ये मैं बॉटम से लेके एक एक साइफर बनाने की कोशिश करता हूँ तो ये एक साइफर बना गाइस, आप देख सकते हैं एग्जैक्ट इसी पे एक साइफर बन गया। हाँ, सो ये गाइस एक साइफर है, आप यहाँ देख रहे होंगे ज़ीरो पॉइंट सेवन नाइन है, पर ये थोड़ा बहुत डिफरेंस हो जाता है क्योंकि एक एक्यूरेट साइफर के लिए हमें चाहिए होता है zero point seven eight six या एट एट सिक्स, इसके आसपास होता है तो हम मान लेते हैं। तो सेवन एट सिक्स और सेवन नाइन डिफरेंस नहीं है, कुछ पॉइंट्स का डिफरेंस है। अगर हम बात करें तो सेवन एट सिक्स अगर इस टीसीएस के हिसाब से पड़ता होगा हमारे हिसाब से टू ज़ीरो सिक्स सिक्स, तो यहाँ पर पड़ रहा है टू ज़ीरो सिक्स फाइव, एक दो रुपये का डिफरेंस है। सो, अब यहाँ पर इसके टारगेट्स फाइंड करने के लिए एग्जैक्ट यहीं से इसमें रिकवरी आई और यहीं पर ही वो पैटर्न कंप्लीट हुआ। सो, एक ये बुलिश साइफर था। अब बुलिश साइफर के लिए अगर हम सी से लेके डी तक एक फिबोनाची ड्रॉ करते हैं गाइस, हम आप लोगों के लिए एक फिबोनाची ड्रॉ कर रहे हैं, तो इसका जो टारगेट होता है वो एग्जैक्ट टारगेट होता है सिक्स वन एट परसेंट का रिट्रेसमेंट लेवल, जो कि आज इसने टेस्ट कर लिया है। हाँ गाइस, ये टेस्ट कर चुका है। अब यहाँ से क्या हो सकता है, तो अगर ये अपने, अब देखिए गाइस एक रेंज और निकल के आ गई है। अब हम एक एक करके चार्ट की स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है। तो अब आप एक कॉपी और पेन में नोट कर लीजिए आपको किस तरीके से टीसीएस के अंदर एक ट्रेड बनाना है। बाय रेंज और एक शॉर्ट रेंज है गाइस। एक रेंज सबसे पहले हम बता रहे हैं जिसपे आप बाय और एक शॉर्ट इनिशिएट कर सकते हैं। वो रेंज है टू ज़ीरो सिक्स ज़ीरो से लेके, एक सेकेंड गाइस मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, हाँ टू ज़ीरो सेवन ज़ीरो से लेके two zero two sorry two one seven zero से लेके टू वन एट ज़ीरो की ये दस रुपए की रेंज है। अगर टू वन एट ज़ीरो के ऊपर निकलता है, सस्टेन करता है, तो हमारा टारगेट क्या है, हमारा टारगेट है टू टू फाइव ज़ीरो का या टू टू सेवन ज़ीरो का। अगर ये टू वन सिक्स ज़ीरो के निकल ज़ीरो के नीचे निकलता है तो हमारे लिए जो टारगेट होगा वो हमारे लिए सबसे पहला टारगेट होगा guys two one zero nine का, और सेकंड टारगेट होगा वो होगा टू ज़ीरो सिक्स ज़ीरो का।
सो सौ सौ रुपये की ऊपर और नीचे एक रैली है, यानी कि अपने मिड पॉइंट पे खड़ा, अगर आप समझ गए होंगे गाइस। तो जिस तरीके से वो ऊपर की तरफ अपसाइड दिखाता है तो यहाँ से आपको टारगेट्स पता है, हंड्रेड पॉइंट्स के नीचे की तरफ बाउंस करता है तो हंड्रेड पॉइंट्स के टारगेट होंगे। तो ये एक तरीके से मैंने आपको एनालिसिस करके सिखा दिया है गाइस। सो आपको कोई भी डाउट आता है Tcs के अंदर तो ज़रूर हमारे कमेंट सेक्शन में क्वेरी पूछिए। और गाइज ये Tcs के चार्ट को अगर आपको मैं एक बार दोबारा दिखा देता हूँ और इसको आप एक बार पॉज करके दोबारा देख सकते हैं और यहाँ पर आप एक बार पॉज करके दोबारा बना सकते हैं। सो गाइज ये था हमारा Tcs के ऊपर एनालिसिस। जिस तरीके से बाजार गिरा है, जिस तरीके से मार्केट गिरी है, उसके दो बड़े रीजंस थे जिसकी वजह से हमने देखा कि मार्केट गिरी है। वो दो इंपॉर्टेंट रीज़न मार्केट को शायद और नीचे लेकर जा सकते हैं, क्योंकि मार्केट ने अपने सारे के सारे सपोर्ट्स को तोड़ दिया है। बस एक छोटा सा सपोर्ट अगर हम बात करें तो शायद निफ्टी के अंदर रहता है, और अगर वो भी तोड़ देगा तो गाइज बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डाउन साइड है। तो वो पर्टिकुलरली वीडियोस हम अपलोड करने वाले हैं। मंडे से पहले हम आप लोगों के लिए बैंक निफ्टी निफ्टी की वीडियो भी अपलोड कर देंगे और दो रीजंस के लिए भी एक वीडियो बनाएंगे जिसकी वजह से मार्केट पे शार्प डाउनफॉल आया है। सो गाइस इसी वीडियोस को देखने के लिए और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। यहाँ पर आपको रेड कलर का यूट्यूब का आइकन दिख रहा होगा, उसे क्लिक करके आप यहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। साइड में आपको एक बेल आइकन दिखेगा, अगर आप वीडियो के थोड़ा नीचे जाते हैं जहाँ पर लिखा होता है टाइटल, वहाँ पर आपको बेल भी आइकन दिखेगा, बेल बना हुआ दिखेगा। आप उसे क्लिक करेंगे तो जो भी वीडियो मेरी अपलोड होगी सबसे पहले आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी आपके टॉप पे, और आप उसे क्लिक करके देख पाएंगे। गाइस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए अगर ये आपको जो मेरी ट्रेंड लाइन एनालिसिस थी वो समझ में आई होगी और अगर आपको कुछ सीखने को मिला होगा। और गाइस कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा कि और हम किसके ऊपर वीडियो बना सकते हैं और ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। सो गाइस सपोर्ट मी और हम आप लोगों के साथ बने रहेंगे। सो, मैं Shivansh Bhasin मिलता हूं आपसे अगली वीडियो के साथ, साइनिंग ऑफ।